नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। मैं आपके साथ jaiswal sir, आप सभी का स्वागत अभिनंदन है टीटी फैमिली शिक्षकों के परिवार jaiswal Coaching Center पर, पावर्ड बाय शिक्षा ही प्रकाश है। बात करेंगे साथियों पर्यावरण अध्ययन की प्रैक्टिस पेपर की बात करेंगे, अभ्यास प्रश्न पत्र की बात करेंगे। ये आपका part number, practice paper number, model number, model practice paper number 15 है साथियों। इसके पहले आपके बाल विकास, हिंदी, मैथ्स समस्त सब्जेक्ट के प्रैक्टिस पेपर अभ्यास प्रश्न पत्र चल रहे हैं, जिसका आई बटन पे आपको लिंक दे दिया गया है ऑलरेडी। आप लोग प्रत्येक प्रैक्टिस सेट, प्रत्येक प्रैक्टिस पेपर को बेहतरीन तरीके से अटेंड करके अपनी तैयारी को बेहतर कर सकते हैं, अपनी तैयारी को निखार सकते हैं। कहते हैं जब तक आपका कुछ चेहरा निखर नहीं जाता तो आप कुछ फीके फीके नज़र आते हैं। ऐसे ही तैयारी के पहले जब आपकी तैयारी बाहर निखरती नहीं है तो आपकी तैयारी भी फीकी फीकी लगने लगती है। इसलिए कहते हैं इस पर्यावरण अध्ययन प्रैक्टिस पेपर एनसीईआरटी के पैटर्न पर यह आपका अभ्यास प्रश्न पत्र है और 30 महत्वपूर्ण संपूर्ण कंसेप्ट से निचोड़ आपको मिलेगा। और 30 में से आप लोगों का फीडबैक कितना है आप लोगों को कमेंट बॉक्स में बताना है, फीडबैक करके अपना स्कोर बताना है। तो चलिए क्लास को कंटिन्यू करते हैं। पहला प्रश्न आप लोगों के स्क्रीन पर है, कान्हा किसली किस वर्ष राष्ट्रीय उद्यान बना था? उन्नीस सौ तिरपन, चौवन, पचपन, उन्नीस सौ छप्पन। नीचे कमेंट बॉक्स है। मेरे सभी प्यारे मित्र शिक्षा बंधु जिनका सपना है अध्यापक अध्यापिका बनना, गवर्नमेंट टीचर बनना, सभी कमेंट कीजिएगा। तो कान्हा किसली किस वर्ष जो है राष्ट्रीय उद्यान बना था? तो आपका जवाब होना चाहिए 1955। जी हाँ, option number C is the right answer, correct answer हो जाएगा। दूसरा प्रश्न जो आप लोगों की स्क्रीन पर दिया गया है, ऐसा रसायन जो कला और शिल्प में उपयोग किया जाता है किंतु रक्तअल्पता व ल्यूकेमिया नामक रोगों को उत्पन्न करता है, वह आपका रसायन बेंजीन है, डाइऑक्सिन है, पैथलेट है या एल्डरीन हो जाएगा। सभी कमेंट कीजिएगा यहाँ पे। तो ऐसा रसायन जो कला और शिल्प में उपयोग किया जाता है किंतु रक्तअल्पता व ल्यूकेमिया नामक रोगों को उत्पन्न करता है, वह आपका रसायन बेंजीन की बात करेंगे। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। तीसरा प्रश्न दिया गया है, बायोगैस अर्थात जैव गैस के संदर्भ में कौन सा कथन जो है सत्य है? कि ज्वालामुखी से निकली मिश्रित गैसें, कच्चे तेल के कुओं से उत्पन्न गैस की बात कर रहे हैं, या बायोगैस जैव भार के अपूर्ण दहन से प्राप्त गैस की बात कर रहे हैं, या बायोगैस जैव भार के किण्वन से उत्पन्न गैस की बात की जा रही है। सभी कमेंट कीजिएगा। पाँच सेकंड के लिए आपको वक्त दे दिया जाएगा प्रत्येक प्रश्न को फीडबैक करने के लिए, अपना अपना स्कोर कमेंट करने के लिए।
तो बायोगैस अर्थात जैव गैस के संदर्भ में कौन सा कथन हमारा यहाँ पे सत्य दिया गया है कि बायोगैस अर्थात जैव भार के किण्वन से उत्पन्न गैस, ठीक है, डी ऑप्शन सही हो जाएगा। चौथा प्रश्न दिया गया है कि निम्न में से किसे पर्यावरणीय लेखा परीक्षण सम्मिलित नहीं किया जाता है। निगेटिव नकारात्मक प्रश्न पूछा जा रहा है कि प्रदूषण निगरानी योजनाएं की बात कर रहे हैं, सरकारी एजेंसियों की सुरक्षा की, उद्योग श्रमिकों की सुरक्षा उपबंध की या विष रसायनों का संग्रहण की। तो पर्यावरणीय लेखा परीक्षण जो सम्मिलित नहीं किया जाता है, किसकी सम्मिलित नहीं किया जाता है? तो पर्यावरणीय सरकारी एजेंसियों की सुरक्षा की जो है लेखा परीक्षण सम्मिलित नहीं किया जाता है। I hope सभी प्यारे मित्र अपना अपना फीडबैक अपना अपना कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएंगे। पांचवा प्रश्न है, वीवीआईपी कैटेगरी का प्रश्न है, सिलेक्शन वाला प्रश्न है कि मध्य प्रदेश में एकमात्र गांजा उत्पादक जिला कौन सा है? मंडला, खरगोन, बैतूल, खंडवा। सभी कमेंट कीजिएगा। आप जानते हैं, समझते हैं, भावी अध्यापक अध्यापिकाएं हैं, शिक्षक बंधु हैं कि मध्य प्रदेश में ऐसा एकमात्र गांजा उत्पादक जिला जो कहलाता है वह खरगोन की बात करेंगे, जो कि ये है आपका एक मादक पदार्थ है। छठवां प्रश्न है, मधुमेह की बात करेंगे। मधुमेह डायबिटीज मेलाइटस से पीड़ित व्यक्ति के बार बार पानी रक्त में से किसे कम करने के लिए पीता है? ग्लूकोज, इंसुलिन, ग्लूकॉन या लवण की बात करेंगे। तो मधुमेह डायबिटीज के मेलाइटिस से पीड़ित व्यक्ति के बार बार पानी रक्त में से किसे कम करने के लिए पीता है? तो वह दोस्तों ग्लूकोज। पहला option is the right answer, correct answer हो जाएगा। सातवां प्रश्न है, तालाब अथवा झीलों के जल सतह पर तेजी से बढ़ते फाइटोप्लैंक्टन द्वारा पूरी तरह से ढकने को किस रूप में जाना जाता है? सभी कमेंट कीजिएगा। मेरे सभी प्यारे मित्र, प्यारे प्यारे भाइयों की प्यारी प्यारी बहनें, गृहिणी, जिनका सपना है अध्यापक अध्यापिका बनना, गवर्नमेंट टीचर बनना, टीटी एग्जाम को क्रैक करना। jaiswal sir आप सभी का स्वागत अभिनंदन करते हैं, आप सभी के माता पिता को प्रणाम करते हैं। तो तालाब अथवा झीलों के जल सतह पर तेजी से बढ़ते जो है फाइटोप्लैंक्टन द्वारा पूरी तरह से ढकने को किस रूप में जाना जाता है? जल प्रदूषण, जल बंधक, यूट्रोफिकेशन या जल प्रस्फुटन की बात कर रहे हैं। अगर का आपका जवाब यूट्रोफिकेशन है, बिल्कुल सही जवाब है आपका। जी हाँ, C option is the right answer, correct answer हो जाएगा। आठवां प्रश्न है, निम्न में से कौन जो है जैविक रूप से अपघटन योग्य है? चमड़े की बेल्ट की, चांदी की परत, लोहे की कील, प्लास्टिक कागज। सभी कमेंट कीजिएगा।
जैविक रूप में अपघटन की बात करेंगे। देखिए जैविक अजैविक, ठीक है, बहुत निर्जीव सरजीव, इनको बहुत ही इंपॉर्टेंट है समझने के लिए। तो कौन सा जो है जैविक रूप से यहाँ पे अपघट्य की बात कर रहे हैं, तो चमड़े का जो बेल्ट है ये जैविक रूप से अपघट्य योग्य है। किसकी बात करेंगे? जैविक रूप से। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। नौवां प्रश्न है, ठोस अपशिष्ट को अभेद पदार्थों से आवरणीकृत करने को किस नाम से जाना जाता है? देखिए जो भी ठोस पदार्थ हैं आपके, ठोस अपशिष्ट को किसके अभेद पदार्थों से आवरणीकृत करने को किस नाम से जाना जाता है? रासायनिक स्थिरीकरण, भूमि भराव, ढकना या कैप्सूलीकरण की बात करेंगे। सभी कमेंट कीजिएगा। तो ठोस अपशिष्ट को अभेद पदार्थों से आवरणीकृत करने को किस नाम से जाना जाता है? कैप्सूलीकरण के नाम से जाना जाता है। D option is the right answer, correct answer हो जाएगा। और ईवीएस में सूची वाले प्रश्न आते ही आते हैं, जैसे आप सभी लोग जानते हैं। थोड़ा अटपटे होते हैं, थोड़ा समय भी लेते हैं, इसलिए एक या दो प्रश्न आपके प्रश्न ऑप्शंस वाले या सूची वाले दे दिए जाते हैं, मिलान वाले दे दिए जाते हैं। सूची फर्स्ट और सेकंड में दिया गया है पुलिकट झील, चिल्का झील, वुलर झील, सांभर झील। चारों झीलों को आपको बताना है किस किस राज्य में कौन सी झील है। सभी कमेंट कीजिएगा। आपको वक्त दे दिया जा रहा है, पाँच से पंद्रह सेकंड का आपको वक्त दिया जाएगा। हो सकता है एक मिनट आप अगर चाहते हैं तो एक मिनट भी आपको वक्त दे दिया जाएगा। वीडियो पॉज करें, सोचिए और कमेंट करें, फीडबैक करें, क्योंकि यहाँ पर सिलेक्शन सर्वोपरि है। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम, इंकलाब जिंदाबाद। एग्जाम को फतेह करना है साथियों तो आपका फीडबैक, आपका कमेंट सर्वोपरि है, सर्वमान्य है। देखिए सभी जानते हैं पुलिकट झील की अगर बात करते हैं साथियों, आपके तमिलनाडु राज्य पर स्थित है। दूसरी आपकी चिल्का झील है, चिल्का झील आपके उड़ीसा राज्य की बात करेंगे। वुलर झील आपके कहाँ पर है सभी लोग बताइएगा। वुलर झील आपके कश्मीर की बात करेंगे और सांभर झील आपके राजस्थान की बात करेंगे। अगर कोई भी डाउट हो आप लोग कमेंट करें, फीडबैक करें। आपका कमेंट, आपका फीडबैक सर्वोपरि है, शर्मान है प्रत्येक भाई बहन शिक्षक बंधु का, गृहिणी का, जिनका सपना है टीटी एग्जाम को क्रैक करना, आउट ऑफ 150 में से 125 प्लस का स्कोर करना। फटाफट कमेंट कीजिए, फटाफट अंदाज में, फटाफट अंदाज में कमेंट कीजिए, फटाफट तैयारी कीजिए और सिलेक्शन पाइए। साथियों चाय और कॉफ़ी के ज़्यादा सेवन से इनमें से किसकी कमी हो जाती है? Vitamin B twelve, calcium, vitamin C, L, aluminium की बात करेंगे।
बहुत ही आसान प्रश्न है। तो चाय और कॉफ़ी के ज़्यादा सेवन से सबसे ज़्यादा जो कमी होती है वह कैल्शियम की कमी हो जाती है। जी हाँ, ध्यान दीजिएगा। अगला प्रश्न है, विटामिन बी ट्वेल्व में कोबाल्ट की उपस्थिति की जानकारी किस परीक्षण द्वारा की गई है? एक परीक्षण होता है साथियों जिसमें विटामिन ट्वेल्व में कोबाल्ट की उपस्थिति की जानकारी का परीक्षण किया जाता है। स्पेक्ट्रोस्कोपी द्वारा की गई है, बोरेक्स बीड परीक्षण द्वारा, सोडियम नाइट्रोप्रुसाइड परीक्षण द्वारा या जलीय संलयन परीक्षण की बात कर रहे हैं। तो विटामिन बी ट्वेल्व में कोबाल्ट की उपस्थिति की जानकारी किस परीक्षण द्वारा की गई है? तो बोरेक्स बीड परीक्षण, ये ध्यान दीजिएगा। Vitamin B twelve cobalt borax bead परीक्षण, B option is the right answer, correct answer हो जाएगा। अगला प्रश्न है, सड़क पर, सड़क से संबंधित भी प्रश्न पूछा जाता है। सड़क परिवहन का आपका ऑप्शन पे है, यातायात का, ठीक है, यातायात का आपको पता है चैप्टर भी है और इस चैप्टर से एक प्रश्न अवश्य आएगा। दिल्ली से कोलकाता को जोड़ने वाली राष्ट्रीय मार्ग क्रमांक है first, second, third and seventh. तो एमपी के जितने भी राष्ट्रीय राजमार्ग जुड़े हुए हैं, ठीक है, नेशनल जो हैं उनसे संबंधित जरूर आप लोग रिमाइंड कर लीजिएगा एक बार आपके एग्जाम के पहले। तो दिल्ली से कोलकाता को जोड़ने वाले जो राष्ट्रीय मार्ग है वह है टू की बात करेंगे, दो नंबर, जी हाँ, जिसे हम ग्रैंड ट्रंक रोड के नाम से भी यह जानी जाती है और इसका निर्माण शेर शाह सूरी ने करवाया था। अगला प्रश्न है फोर्टीथ नंबर है, अक्टूबर गर्मी का प्रमुख कारण क्या है? गर्म और शुष्क मौसम होता है, बहुत कम वेग वाली हवाएं होती हैं। यह भारत के गंगा मैदानों में निम्न दाब सिस्टम की बात कर रहे हैं या उच्च आर्द्रता की साथ संबंध उच्च तापमान की बात की जा रही है। मेरे सभी मित्र कमेंट कर चुके हैं शिक्षक बंधु। अक्टूबर गर्मी का जो प्रमुख कारण होता है साथियों, वह भारत के गंगा मैदानों में निम्न दाब सिस्टम की बात करेंगे। C option is the right answer, correct answer हो जाएगा। अगला प्रश्न है पंद्रहवां प्रश्न, बेमिसाल प्रश्न, सिलेक्शन वाला प्रश्न, वीवीआईपी कैटेगरी का प्रश्न। आपको पता है राष्ट्रीय उद्यान नेशनल पार्क से एक प्रश्न जरूर पूछा जाता है, कभी-कभी दो भी पूछ लिए जाते हैं। प्रसिद्ध गिर वन कहाँ स्थित है आपके? मैसूर पर, कश्मीर पर, केरल पर या गुजरात की बात करेंगे। सभी कमेंट कीजिएगा। प्रसिद्ध गिर जो है वन कहाँ पर स्थित है साथियों? आपका जवाब क्या होना चाहिए? हम बात करेंगे गिर से गिरना और गा से गिर, गा से गुजरात। तो प्रसिद्ध गिर जो वन है आपके गुजरात राज्य पर स्थित है। और गुजरात की बात करते हैं, कपास वाली मिट्टी जो सबसे ज़्यादा पाई जाती है आपके गुजरात राज्य में, और वह है कपास वाली मिट्टी, काली मिट्टी की बात करेंगे।
आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की जो स्क्रीन पर है। रानी लक्ष्मीबाई की समाधि किस नगर में है? ग्वालियर, शिवपुरी, इंदौर, झांसी। सभी कमेंट कीजिएगा। बेहतरीन प्रश्न है, ऐसी तैयारी हो सकता कहीं आपकी हो सकती हो, सभी कमेंट बताइएगा। तैयारी बेहतरीन करना है तो आपको कमेंटेड बनना पड़ेगा, अपना अपना कमेंट, अपना अपना फीडबैक करना पड़ेगा। jaiswal sir वादा करते हैं, अगर यहाँ पर आप लोग कमेंट करते हैं, फीडबैक करते हैं, तो आप लोग एग्जाम में भी बेहतर कमेंट करेंगे, फीडबैक करेंगे और बेहतर स्कोर प्राप्त करेंगे। तो रानी लक्ष्मीबाई की समाधि किस नगर में है साथियों? ग्वालियर की बात करेंगे। अगला प्रश्न आप लोगों के स्क्रीन पर है। अनुकूलन के लिए वायु गुहा किसमें उपस्थित होती है? मरुद्भुत पौधे में, पेड़ पर, जलीय पौधों में या मेसोफाइट्स में उपलब्ध होती है, उपस्थित होती है। सभी कमेंट कीजिएगा। देखिए अनुकूलन की बात की जा रही है तो अनुकूलन के लिए जो वायु गुहा होती किसमें उपस्थित होती है? जलीय पौधों में उपस्थित होती है। किसकी बात करेंगे? क्योंकि अनुकूलन की बात कर रहे हैं। अगला प्रश्न है, लौह तत्व की कमी से कौन सा रोग होता है? बेरी बेरी, टेटनी, क्वाशियोरकर या रक्त अल्पता की बात करेंगे। रक्त अल्पता सभी लोग परिचित होंगे। लौह तत्व अर्थात एफी आयरन की कमी की बात करेंगे तो आयरन की कमी से कौन सा रोग होता है सभी लोग जानते हैं। हम रक्त अल्पता की बात करेंगे। D option is the right answer, correct answer हो जाएगा। आज की क्लास बहुत ही टफ क्लास थोड़ा होगी, सारे प्रश्न आपके थो ज़्यादा प्रश्न यहाँ पे मॉडरेट मॉडरेट प्रश्न यहाँ पे कंबाइंड किए गए हैं, क्योंकि तैयारी को अगर बेहतर करना है, कंपटीशन को हाई करना है तो क्वेश्चन भी हार्ड हमें करना पड़ेगा। बेकरीज ईस्ट का प्रयोग ब्रेड बनाने में किया जाता है क्योंकि ब्रेड को कठोर बनाता है, यह ब्रेड को नर्म तथा स्पंजी बनाता है, भोजन के मान में वृद्धि कारक है, यह ब्रेड को तरोताज़ा बनाए रखता है। सभी कमेंट कीजिएगा। jaiswal sir आप सभी का प्रत्येक शिक्षक बंधु का स्वागत अभिनंदन करते हैं, सभी शिक्षक बंधुओं को नमन करते हैं और माँ सरस्वती से अभिनंदन प्रार्थना करते हैं कि आप लोग जो बेहतरीन तैयारी कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, वो मेहनत का फल जो है आप लोगों को सिलेक्शन के माध्यम से मिलने वाला है। तो बेकरीज ईस्ट का प्रयोग ब्रेड बनाने में किया जाता है क्योंकि यह ब्रेड को नर्म तथा स्पंजी बना देता है। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, मुलायम आप लोग देखते हो कि ब्रेड मुलायम हो जाता है एकदम से, ठीक है, तो मुलायम और स्पंजी बना देता है। अगला प्रश्न है, अध्ययन के अनुसार आंध्र प्रदेश में तुमलापल्ली खदान में यूरेनियम का भंडार हो सकता है, कितने लाख टन हो सकता है? एक लाख, वन पॉइंट फाइव, टू या टू पॉइंट फाइव। बहुत ही कठिन यह प्रश्न है। तो अध्ययन के अनुसार अगर देखा जाए तो आंध्र प्रदेश में तुमलापल्ली खदान में यूरेनियम का जो भंडार है वह लगभग 1.5 लाख टन के आसपास है।
ट्वेंटी प्रश्न कंप्लीट कर चुके हैं हम, आप लोग देख सकते हैं, और टेन प्लस और कंप्लीट करेंगे और इस प्रैक्टिस पेपर अभ्यास प्रश्न पत्र को, मॉडल पेपर को कंप्लीट करेंगे और जानेंगे इस प्रैक्टिस पेपर पर आप लोगों का फीडबैक क्या है। अगला प्रश्न है, संसार में भारत पहले स्थान पर है निकल के उत्पादन पर, यूरेनियम के उत्पादन में, माइका के उत्पादन में या मैग्नीज के उत्पादन में है। देखिए संसार में संसार में जो है भारत पहले स्थान पर किस पर है, तो माइका के उत्पादन में संसार में भारत अव्वल नंबर रखता है, हमारा देश अव्वल नंबर है। अगला प्रश्न स्क्रीन पर है, सीडोरिसिस नामक बीमारी किसके सांस द्वारा अंतर्ग्रहण करने से होता है? सिलिका कण, लौह कण, जिंक कण या कोयले के कण। देखिए एक सिडोरिस नामक बीमारी है जो सांस जो हम लेते हैं इसके द्वारा अंतर्ग्रहण करने से होता है, और वह नामक बीमारी हो किसके अंतर्ग्रहण करने से होता है, तो आपको हो जाएगा जिंक के कण। जी हाँ, सी आपके सिडोरेसिस की बात करेंगे और इस नामक बीमारी जो है आपकी जिंक कण के सांस द्वारा अंतर्ग्रहण करने से होता है। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, विधान परिषद में कितने सदस्यों को राज्यपाल द्वारा मनोनीत किया जाता है या किया जाता है? बारह, छः, विधान परिषद के कुल सदस्य संख्या का एक बटे छः भाग या विधान परिषद के कुल सदस्य संख्या का एक बटे बारहवां भाग। सभी कमेंट कीजिएगा। तो सभी आप प्यारे मित्र जानते हैं शिक्षक बंधु कि विधान परिषद में कितने सदस्यों को राज्यपाल द्वारा मनोनीत किया जाता है, वह साथियों छह सदस्य की बात करेंगे। क्या राज्यपाल द्वारा जो मनोनीत होते हैं वह हमारे कितने सदस्य हैं? सभी लोग कमेंट कीजिएगा। कोई भी डाउट हो कमेंट कीजिए, फीडबैक करें, क्योंकि प्रत्येक शिक्षक बंधु का कमेंट फीडबैक सर्वोपरि है, सर्वमान्य है। साथियों नीचे दिए गए आधारों में से राज्य किस आधार पर भारतीय संविधान के अनुच्छेद 15 के तहत विभेद का प्रतिषेध नहीं करता है? जन्म स्थान, मूल वंश, भाषा, जाति। तो नीचे दिए गए आधारों में से राज्य किस आधार पर भारतीय संविधान के अनुच्छेद 15 के तहत विभेद प्रतिषेध नहीं करता है, वह आपका हो जाएगा भाषा। ठीक है, राज्य जो है किस आधार पर भारतीय संविधान के अनुच्छेद 15 के तहत विभेद का प्रतिषेध नहीं करता है, भाषा के आधार पर नहीं करता है। अगला प्रश्न स्क्रीन पर है, भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची के तहत भवनों एवं भूमि पर कर जो है सूची का विषय है। राज्य सूची का, संघ सूची का, वैश्विक सूची का या समवर्ती सूची का विषय है। सभी कमेंट कीजिएगा। बेहतरीन लाजवाब क्लास चल रही है और आपका फीडबैक, आपका कमेंट, आपका सर्वोपरि इस क्लास को और बेहतर बना देता है, गोल्डन वीडियो बना देता है, सिलेक्शन के दस से पक्का कर देता है। तो फीडबैक आपका आ चुका है और आइए जान लेते हैं इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर क्या होने वाला है कि भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची के तहत जो है भवनों एवं भूमि पर कर जो है वैश्विक सूची का एक विषय हो जाएगा। C option is the right answer, correct answer हो जाएगा। आइए साथियों बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न जो स्क्रीन पर आपके है, निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत विधि का शासन के विपरीत है? विधि के समक्ष समता के, विशेषाधिकार और उन्मुक्त की बात कर रहे हैं, अवसर की समानता या इनमें से कोई भी नहीं। देखिए ऐसे सिद्धांत की बात की जा रही है जो विधि का शासक के विपरीत हो, तो विधि के शासक का विपरीत सिद्धांत हमारा विशेषाधिकार और उन्मुक्त की बात करेंगे। राइट ऑप्शन आपका बी ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा। चलिए बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। देखिए हमेशा आपको तैयार रहना होगा, प्रिपेयर रहना होगा, क्योंकि आपको जो चाहिए उस इच्छा को प्रकट करना पड़ेगा, उस दिशा में कार्य करे और वो प्राप्त करने के लिए हमेशा तैयार रहें। इसलिए कहते हैं सिलेक्शन यहाँ पर सर्वोपरि है, क्योंकि प्रत्येक क्लास का सेशन, प्रत्येक प्रैक्टिस पेपर, प्रत्येक अभ्यास प्रश्न पत्र आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग, आपके संभावित प्रश्न के अकॉर्डिंग कर रहे हैं। तो केंद्रीय सरकार के सिविल अधिकारी में सर्वोच्च कौन होता है? महान्यायवादी होता है, कैबिनेट सचिव होता है, गृह सचिव होता है या प्रधानमंत्री का प्रधान सचिव होता है। तो केंद्रीय सरकार के सिविल अधिकारियों में सर्वोच्च कौन होता है? पाँच सेकंड के लिए वक्त है, सभी कमेंट करेंगे। तो केंद्रीय सरकार के सिविल अधिकारी में सर्वोच्च कौन होता है? कैबिनेट सचिव होता है। बी ऑप्शन यहाँ पर आप लोगों का सही हो जाएगा। दो तीन प्रश्न और हैं, इन प्रश्नों को कंप्लीट करते हैं। भारत में प्रत्यक्ष लोकतंत्र का कौन सा एक उदाहरण है? जिला पंचायत, नगर पंचायत, ग्राम सभा या क्षेत्र पंचायत की बात कर रहे हैं। तो भारत में प्रत्यक्ष लोकतंत्र का कौन सा एक उदाहरण है? सभी जानते हैं ग्राम सभा। जी हाँ, प्रत्यक्ष लोकतंत्र का उदाहरण यहाँ पे कौन हो जाएगा? सभी गांव से जुड़े हुए हैं। जी हाँ, सभी कमेंट कीजिएगा। हम बात करेंगे ग्राम सभा की। C option is the right answer, correct answer हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसका संबंध विज्ञान शिक्षण व प्रकृति के निर्देशक तत्व से है? आपके स्क्रीन पर प्रश्न ऑप्शन दिए गए हैं। ये पाठचर्या में ऐसे प्रयास शामिल होने चाहिए जिनका जुड़ाव दैनिक जीवन के अनुभव के हो। विज्ञान शिक्षण को कुछ खास मूल्यों के विकास की ओर अग्रसर होना चाहिए, या बात कर रहे हैं विज्ञान पाठचर्या को प्रक्रियाओं पर ज़्यादा जोर देना चाहिए, या आपके ऑप्शंस दिए जा चुके हैं। ए बी, ए सी और बी सी और ए बी सी की बात करेंगे। देखिए साथियों, ऐसा संबंध या किसका संबंध विज्ञान व शिक्षण प्रकृति के निर्देशक तत्व से है? तो पहला ऑप्शन जो दिया गया है कि पाठचर्या में ऐसे प्रयास शामिल होने चाहिए जिनका जुड़ाव दैनिक जीवन के अनुभव से जुड़ा होती है। ये भी एक पॉजिटिव है क्योंकि प्राइमरी लेवल की बात कर रहे हैं, प्राथमिक शिक्षा, प्राथमिक विद्यालयों की बात की जा रही है, ठीक है। और जो दूसरा ऑप्शन है कि विज्ञान शिक्षण को कुछ खास मूल्यों के विकास की ओर अग्रसर होना चाहिए, तो ये भी आपके पॉजिटिव ऑप्शन हो गया। बात करेंगे तीसरे ऑप्शन की कि विज्ञान पाठचर्या को प्रक्रियाओं पर ज़्यादा जोर देना चाहिए, बिल्कुल। तो ये तीनों ऑप्शन जो दे गए, जो डी ऑप्शन है ए बी सी वाला हमारा सही हो जाएगा। ये तीनों जो हैं आपके संबंध विज्ञान शिक्षण व प्रगति के निर्देशक तत्व से हैं। और इस प्रैक्टिस पेपर अभ्यास प्रश्न पत्र का तीसवां प्रश्न आप लोगों के स्क्रीन पर है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य दिया गया है कि वर वर्ष 1977 में ईश्वर भाई पटेल को अध्यक्षता में एक रिव्यू समिति की गठन की गई थी। राष्ट्रीय शिक्षा नीति वर्ष 1986 में आई है या एनसीएफ वर्ष उन्नीस सौ अंठानवे में आई है? सभी लोग बताइए कौन सा कथन सत्य दिया गया है। देखिए, वर्ष 1977 में ईश्वर भाई पटेल को अध्यक्षता में एक रिव्यू समिति गठित की गई थी, बिल्कुल कथन सत्य है। और राष्ट्रीय शिक्षा नीति सभी लोग जानते हैं 1986 में आई है, ठीक है, सभी लोग बताइए 1986 में आई है। और अभी जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति टू दो हज़ार बीस इक्कीस की है उससे संबंधित हम ऑलरेडी कंसेप्ट कर चुके हैं, महत्वपूर्ण टॉप 50 क्वेश्चन कर चुके हैं, क्योंकि एक से दो हमने देखा ctet में दो प्रश्न प्रत्येक एग्जाम पर पूछा गया है, ठीक है, उससे संबंधित। तो हम भी आशा करते हैं इसमें भी एक तो प्रश्न आएगा ही आएगा, हो सकता है दो भी प्रश्न आ सकते हैं। तो वीडियो मत चूकेगा, प्रत्येक आने वाली वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये समय बहुत ही उम्दा लाजवाब है, क्योंकि आप जब बेहतरीन तैयारी करते हैं, बेहतरीन प्रिपरेशन का जब आपको साधन मिलता है, तो वही इसी परिवार के सभी बच्चे ऐसे यहाँ पे सिलेक्शन आएंगे, ऐसा धड़ाधड़ सिलेक्शन आएगा दोस्तों कि सभी यहाँ पे 125 प्लस का स्कोर प्राप्त करेंगे। और यहाँ पे हैशटैग आपको कमेंट करना है, हैशटैग हैशटैग करके I can do it 140 plus. जितना यहाँ पे मेरे शिक्षक बंधु है, प्यारे भाई बहन गृहिणी हैं, 140 प्लस का स्कोर करने के लिए अपने मन में ठान लिया है, सब कुछ दृढ़ निश्चय बना लिया है, सभी कमेंट करेंगे hashtag, hashtag I can do it 140 plus. और वादा करता हूँ जितने यहाँ पे 140 प्लस मेरे शिक्षक बंधु लाएंगे इसको, सभी का इंटरव्यू इस परिवार के माध्यम से सभी को शेयर किया जाएगा। आपके मेहनत की सफलता को पूरा भारत देखेगा और पूरा जब भारत देखेगा तब आपके माता-पिता पर गर्व होगा, आपको गर्व होगा, आपके चाहने वाले आपके रिलेशन में गर्व करेंगे कि वाकई में वो बहुत ही मेहनत करते थे या करती थीं, जो देखते थे दिन भर पढ़ाई करते थे, बुक में पेन कॉपी के अलावा कुछ नहीं दिखता था, लेकिन वो सपना साकार जब होगा आपको नहीं बताना पड़ेगा, आपका सिलेक्शन ही आपका जवाब बनेगा। धन्यवाद सभी का। मैं आपके साथ jaiswal sir, सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम, शुभ रात्रि।